नमस्कार, मैं vishnu sharma आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की स्टोरी में आपको दो अलग चीजें मिलने वाली। जी हाँ, बिल्कुल हट के। पहला है ये Horror story है। तो बहुत से लोगों ने कमेंट किया था, सर सब टाइप की स्टोरी आपने बनाया है, कुछ Horror story यानी कि डरावनी कहानी भी हो जाए, तो Horror story मान के चलिए आज की स्टोरी डरावनी कहानी है। दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या अच्छी बात है, आज आपको ज़्यादातर सेंटेंसेस यहाँ पे आपको present simple tense के दिखने को मिलने वाले। जी हाँ, स्टोरी में ज़्यादातर क्या होता है, ज़्यादातर सेंटेंस आपको पास्ट सिंपल के मिल-, मिलते हैं, जहाँ पे वर्ब का सेकंड फॉर्म का यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पे आपको present simple tense के ज़्यादातर आपको सेंटेंसेस देखने को मिलेंगे, सीखने को मिलेंगे, जो भी ग्रामर के साथ आपको पूरा बताने वाला हूँ। और स्टोरी हॉरर है तो थोड़ा अलग एक्सपीरियंस भी आपका रहेगा, मेरा भी। तो चलिए देखते हैं स्टोरी कैसी है, क्या है। और आप लोग कॉपी पेन हमेशा लेके बैठे, क्योंकि कई ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसका सही प्रोनाउंसिएशन मैं आपको बोल देता हूँ, लेकिन हो सकता है आप लोग उसे अभी तो याद है, बाद में आपको याद नहीं होगा। तो आप लोग जिस भाषा में, हिंदी, उर्दू, पंजाबी, जिसमें आप चाहें तो अपने भाषा में, अपने शब्दों में उसका प्रोनाउंसिएशन, सही प्रोनाउंसिएशन, सही उच्चारण, उसके मायने आप लिख लिया करें, बाद में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। नहीं तो अभी तो आपको याद रहेगा, अगले बार जब आप ये वर्ड देखेंगे तो आप हो सकता है गलत उच्चारण करें, गलत उसका प्रोनाउंसिएशन करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसका टाइटल मैं छिपा के रखा हूँ, क्योंकि जो टाइटल है ना उसी में ही उसका एंडिंग हो जाता है, तो मैंने टाइटल को ही छिपा दिया। मैंने बोला भाई कोई टाइटल यदि पढ़ लेता है तब तो एंडिंग यहीं पे हो गई, स्टोरी का मजा नहीं आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। This is a, यहाँ पे आप देखेंगे नया वर्ड, वैसे तो आपने फ्राइटेंड सुना हुआ, फ्राइटेंड, ठीक है, ये है फ्राइटनिंग। फ्राइटनिंग का मतलब होता है डरावना, भयभीत करने होता है, फ्राइटेंड से फ्राइटनिंग बना हुआ है। This is a frightening story of a girl who was alone at home one night. यहां तक के कॉमा तक के हम देख लेते हैं। यह एक डरावनी कहानी है, ऑफ यानी कि अ गर्ल, एक लड़की की, हु वाज जो थी, अलोन यानी अकेले, एट होम घर पर अकेले थी, वन नाइट एक रात। तो पूरा सेंटेंस को आप अपने आप से, मतलब अपने हिसाब से आगे पीछे आप जमा के बोल सकते हो कि एक रात एक घर में, है ना, ये एक अकेली लड़की की कहानी थी जो घर में अकेली थी। फॉर द फर्स्ट टाइम, यहाँ पे फुल स्टॉप लगा है तो इसी का ही सेंटेंस का पूरा कर रहा है। For the first time, for जब समय बता रहा है तो हम फॉर का यूज करते हैं। फर्स्ट टाइम पहली बार, तो पहली बार क्लियर हो गया यहाँ पर पूरा, यहाँ पे सेंटेंस आपको। तो यहाँ पे यही बता रहा है कि पहली बार वो लड़की घर में अकेली थी, यानी इससे पहले कभी घर में अकेली नहीं थी। तो उसकी कहानी है, डरावनी कहानी है। चलिए देखते हैं भाई क्या डरावनी कैसे है। She has a dog to keep her company. She has, वह या उसके पास थी, हैज यानी किसी के पास था, हैव हैज का यूज करते हैं, सॉरी है, हैज यानी है। आप देखेंगे present simple tense में ज्यादा ही आपको यूज मिलेगा। शी हैज उसके पास है, अ डॉग एक कुत्ता, to keep her company. Keep her company यानी होता है साथ देने के लिए, उसे कीप हर कंपनी बोलते हैं, ठीक है, कंपनी ने साथ देना, तो साथ देने के लिए उसके पास एक कुत्ता है, हैज।
The girl listens on the news about a serial killers on the loose. The girl लड़की, लिसन्स, अब देखिए लिसन्स लिखा हुआ है, लिसन यानी होता है सुनना, एस क्यों लगा है? क्योंकि present simple tense में एस या ई एस लगता है यदि ही, सी, इट किसी का नेम हो या थर्ड पर्सन सिंगुलर हो, एक वचन हो, तब हम एस या ई एस लगाते हैं। जैसे यहीं पे होता है मैं सुनता हूं, तो क्या होता है I listen, यहाँ पे एस नहीं लगता, I listen मैं सुनता हूं। टी साइलेंट, लिसन नहीं पढ़ेंगे, लिसन पढ़ेंगे, टी साइलेंट होता है, साइलेंट लेटर है। The girl listens, लड़की सुनती है, तो यहाँ पे कैसे निकलता है, ता है, ती है, मैं सुनता हूं, I listen मैं सुनता हूं, लड़की सुनती है, गर्ल्स लिसन्स, तो इस प्रकार से आप यूज करेंगे ता है ती है। तो लड़की सुनती है ऑन यानी पर, the news समाचार पर, अबाउट के बारे में, a serial killer, serial killer आपको पता है जो एक के बाद एक सबको मारते जाता है, उसका कुछ एक तरीका रहता है, तो उसे सीरियल किलर कहते हैं। On the loose, on the loose, loose, on the loose का मतलब यहाँ पे क्या होता है कि वो फरार हो जाना, खुला हो जाना, तो उसे हम लूज कहते हैं। तो वैसे लूज जाना तो क्या होता है, खो, कोई ढीला हो जाना, खो है ना, वो ऐसा मतलब होता है। क्लियर हो गया। तो एक सीरियल किलर के छूट जाने का एक समाचार सुनता है कि सीरियल किलर क्या हो गया, छूट गया है, भाग गया है। अब भाई डर की बात है, हो सकता है वहीं ना आ जाए। She goes to sleep after locking all the doors. She goes, वह जाती है। देखिए present simple tense का बहुत सारा आपको मिलने वाला है। गोज, वह जाती है। क्लियर हो गया। अब यहीं पे वह गई ऐसे बोलते क्या था, she went, she went, वह गई, ऐसे हो जाता। पास्ट simple tense हो जाता, पास्ट Present, सॉरी सॉरी यहाँ पे पास्ट simple tense होता यदि वेंट होता तो, और यहाँ पे यदि फर्स्ट फॉर्म लिखा हुआ है तो यहाँ पे आपका है present simple tense, क्योंकि देखिए सी के बाद कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है, सब्जेक्ट और सीधा वर्ब का यूज किया गया है। लेकिन एस क्यों लगा है आपको पता चल गया ना, ई एस क्यों लगा हुआ है, क्योंकि ही सी इट या नेम के साथ एस या ई एस लगता है, ओ है तो साइड में ई एस लग गया। सी गोज, वह जाती है, यहीं पे बोलता मैं जाता हूं तो क्या होता, आई गो, तुम जाते हो you go, वह जाता है ही गोज, ऐसे होता है, तो सब्जेक्ट के हिसाब से बदलता है। वह जाती है टू स्लीप सोने के लिए, टू ईट खाने के लिए, टू ड्रिंक पीने के लिए, ऐसे भी यूज करते हैं। आफ्टर के बाद, लॉकिंग यानी लॉक करने के बाद, ताला लगाने के बाद, ऑल द डोर्स सभी दरवाजों को, एंड विंडोज और खिड़कियों को। अब बोलेंगे सर ऐसे ऐसे लगा है, इसका मतलब क्या दरवाजा ता खिड़की ते, नहीं भाई यहाँ पे ता है ती है नहीं लगता, ता है ती है, एस आई एस कब यूज होता है, वर्ब में यूज होता है, कोई क्रिया, गो, प्ले, रन, ईट, इसमें यदि ऐसे लगता है गोज, रन्स, ईट्स, ड्रिंक्स, स्लीप्स, तो कोई काम में ऐसे एस लगे तब ता है ती है। और यदि किसी वस्तु में लगता है ऐसे ई एस तो प्लूरल बन जाता है, बहुवचन, दरवाजे, खिड़कियां, कार्स, बहुत सारे कार है ना, बॉयज, लड़के, ये क्लियर हो गया ऐसे ई एस का यूज। बट फॉर वन, लेकिन एक, यानी एक को छोड़कर, विच डजंट क्लोज, जो, विच यानी जो, डजंट, ये डजंट क्या है एक्चुअल में, ऐसे डज नॉट है, डज नॉट, तो शॉर्ट करने के लिए क्या करते हैं, ओ को हम हटा के यहाँ पे केवल कॉमा लगाए तो एक साथ डजंट, तो इसका मतलब होता है present simple tense में निगेटिव सेंटेंस, यानी नहीं ता है, नहीं खाता है, नहीं पीता है। विच डजंट क्लोज, जो बंद नहीं होता है, क्लियर हो गया। तो सभी दरवाजे को क्या करती है, सोने से जाने के पहले लॉक करती है, सिर्फ एक दरवाजा जो क्या होता है बंद नहीं होता, उसे छोड़कर बाकी सबको बंद कर देती है। तो एक दरवाजा खुला है, एक खिड़की खुली है। सडनली, अचानक से, she is awakened by a dripping sound, she is awakened, वह जाग जाती है, क्या हो जाती है, जाग जाती है, बाय यानी द्वारा, अ ड्रिपिंग साउंड, एक ड्रिपिंग साउंड का मतलब है टपकने की आवाज को ड्रिप करना, ड्रिपिंग साउंड यानी टपकने की आवाज को ड्रिपिंग साउंड बोलते हैं। तो अचानक से वो जाग जाती है, नींद में रहती है, एक टपकने की आवाज के द्वारा, तो उसकी आवाज सुन के वो जाग जाती है, टप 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 जो आवाज होती है ना, तो उससे जाग जाती है। स्केयर्ड थरली, ये थरली है ना, इसे थरली पढ़ेंगे, ध्यान देंगे, लिख लेंगे थरली, लिखते हैं ऐसे ओ यू जी एच, लेकिन थरली पढ़ेंगे, ध्यान देंगे। स्केयर्ड यानी भयभीत हो जाना, डर गई, थरली पूरी तरीके से, तो पूरी तरीके से वो क्या हो गई, डर गई। She tries to go back to sleep, वह ट्राइज, देखिए ट्राई का ट्राइज हो गया, लेकिन ध्यान देंगे टी आर वाई ट्राई ऐसे लिखते हैं हम, ठीक है। तो जब आई ई एस लगता है, जब हम ऐसे ई एस लगाते हैं तो क्या होता है, वाई हट के हम आई ई एस लगाते हैं, ऐसे नहीं लिखते कि टी आर वाई और यहाँ पे ई एस लगा दिया, नहीं ये गलत है, हम आई ई एस लगाते हैं, वाई हट के आई एस लग जाता है। शी ट्राइज, वह कोशिश करती है, present simple tense, to go back, वाप-, वापस जाने के लिए, गो जाना, बैक एंड वापस, टू स्लीप सोने के लिए, क्लियर हो गया। तो वो क्या करती है, वापस सोने के लिए जाने की कोशिश करती है, वापस जाके सो जाऊं भी, टपकने की आवाज आ रही थी उसके बाद भी। एंड पुट्स, और रखती है, देखिए पुट यानी डालना, रखना, तो एस क्यों लगा पता चल गया आपको, शी लिखा हुआ है। और रखती है हर हैंड, अपने हाथ को डाउन यानी नीचे, द बेड बिस्तर के, तो अपने हाथ को बिस्तर के नीचे ऐसे रख दे, लटकाते नहीं हाथ को, तो बिस्तर के नीचे रख देती है। क्यों रखती है, फॉर के लिए। अ रीअश्योरिंग, रीअश्योरिंग अश्योर करना यानी क्या होता है, आश्वस्त करना, रीअश्योरिंग यानी फिर से आश्वस्त करने के लिए, लिक फ्रॉम हर डॉग, अपने कुत्ते से, जो कुत्ता जो लिक करता है ना, चाटता है, अश्योर करने के लिए कि भाई नीचे कुत्ता है, तो उसका हाथ को रखती है और कुत्ता क्या करता है, हाथ को चाटता है, तो उसे लगता है कि हाँ भाई चलो यहाँ पे कुत्ता मेरा है, तो डरती नहीं है कि भाई कोई ना कोई साथी होना चाहिए, तो उसके साथ तो कुत्ता था, तो उसे चाटने लगा, तो उसे अश्योर हो गया कि चलो भाई मेरे साथ तो कुत्ता है, तो चलो थोड़ी सी हिम्मत बंधी। As the dripping sound continues, as यानी जैसे ही, जैसे ही, जब, क्योंकि बहुत सारा मतलब होता है। द ड्रिपिंग साउंड टपकने की आवाज, कंटिन्यूज जारी रहती है, कंटिन्यूज जारी रहती है, ता है ती है। शी गोज टू चेक, वह जाती है, फिर क्लियर हो गया है ना। यहाँ पे एज यानी क्योंकि भी होता है, क्योंकि ड्रिपिंग साउंड जारी रहती है, बार बार टपकने की आवाज जारी रहती है, तो वो क्या करती है, वह जाती है टू चेक, चेक करने के लिए, जांच करने के लिए, on the taps in the kitchen. Taps, taps यानी क्या होता है, नलों को, टैप यानी नल होता है, टैप्स यानी नलों को, इन द किचन, ये भी किचन है तो टी साइलेंट होता है, किचन नहीं पड़े, किचन, टी साइलेंट लेटर है। तो रसोई घर में जाती है कि क्या पता नल का पानी टपक रहा हो टप टप करके। Bathroom and everywhere else but finds nothing, bathroom जाती है, एवरीवेयर एल्स यानी हर जगह, लेकिन फाइंड्स पाती है, नथिंग यानी कुछ भी नहीं, ता है ती है, लेकिन कुछ भी नहीं मिलता है उसे, कुछ भी नहीं पाती है। देखिए ता है ती हर बार आपको मिल रहा है क्योंकि present simple tense है। फाइंड यानी पाना, ढूंढना, और एस लग गया तो ता है ती है। तो वो हर जगह जाती है, टप टप टपकने की आवाज़ सुनकर किचन में जाती है डरते हुए, नल को देखती है, टपकने की आवाज़ वहाँ से नहीं आती, कहीं पर भी कुछ आवाज़ नहीं आ रही, यानी वहाँ पे कुछ भी नहीं टपक रहा होता, लेकिन आवाज़ आती रहती टपकने की। She returns to her bedroom, वह रिटर्न्स क्यों लग गया पता चल गया आपको, लौटती है। यहीं पे वह लौटी ऐसे होता तो क्या हो जाता, हम क्या करते, कुछ नहीं करते। ये देखिए रिटर्न, सॉरी एन लगता और ईडी लग जाता, रिटर्न, वह लौटी या वह लौटती थी, ऐसे हो जाएगा। ये पास्ट simple tense हो जाता, ये present simple tense हो गया, जिसे हम प्रेजेंट, आपने देखा होगा present simple tense हम जिसे कहते हैं, इंट्रोगेटिव भी कहते हैं। वह लौटती है टू हर बेडरूम, कहाँ लौटती है, किसके पास, तो भी टू प्रेपोजिशन यूज करते हैं, अपने बेडरूम में, जिसे हम क्या कहते हैं बेडरूम को, अपना जो शयन कक्ष, सोने का कमरे में लौटती है। एंड पुट्स, और रखती है, द हैंड डाउन अगेन, हाथ को फिर से नीचे, for the dog to lick, है ना, कुत्ते के चाटने के लिए अपने हाथ को फिर से नीचे रखती है। वही उसका सहारा रहता है कि भाई कुत्ता चाट रहा है तो थोड़ी हिम्मत मिलती है, तो कुत्ते के चाटने के लिए अपने हाथ को फिर से नीचे रखती है। द ड्रिपिंग साउंड कंटिन्यूज, टपकने की आवाज जारी रहती है। And the girl is too frightened, और लड़की इज यानी है क्या होगी, टू बहुत, ये टू यानी भी भी होता है, बहुत भी होता है, फ्राइटन बहुत डर गई है, क्या होगी, बहुत डर जाती है। To fall asleep, fall asleep यानी होता है फॉल अस्लीप का मतलब होता है गहरी नींद में सोना या सोने के लिए, नींद पड़ने के लिए। तो भाई वो नींद में सोने के लिए बहुत ज़्यादा डर जाती है। क्यों? मान लो आ गया तो फिर वो नींद में सो गई और उस खिड़की से आ गया तो उसकी नींद भी नहीं पड़ते रहती है। बट एज, लेकिन क्योंकि हर हैंड गेट्स लिक्ड, उसका हाथ gets licked from under the bed, बिस्तर के नीचे से क्या हो रहा था, उसका हाथ लिक्ड हुआ, लिक्ड हो रहा था, यानी कि चाटा जा रहा था कुत्ते के द्वारा। शी स्लोली फॉल्स अस्लीप, वह स्लोली धीरे से, फॉल्स अस्लीप यानी धीरे से उसकी क्या हो गई, नींद पड़ जाती है, उसे नींद आ जाती है। तो फॉल्स अस्लीप लिखा गया, फॉल का एस जुड़ गया आपका, तो उसको नींद लग जाती है क्योंकि धीरे धीरे कुत्ता उसका हाथ चाटते रहता है तो उसे अच्छा लगता है और वो सो जाती है। बस थोड़ा सा बचा है। इन द मॉर्निंग यानी सुबह के समय, सुबह में, when she opens the closet, जब वह ओपन्स, क्यों ओपन्स लिखा है समझ गए, खोलती है, जब वह खोलती है द क्लोजेट, क्लोजेट यानी क्या होता है, अलमारी को हम क्लोजेट कहते हैं, वैसे उसे, अ, कबर्ड भी कहते हैं अलमारी को, है ना, क्लोजेट भी कहते हैं। जब अलमारी को खोलती है, यही पता अलमारी को खोली तो कहते हैं ओपनड, ऐसे हो जाता है। ओपन्स का क्या हो जाता है, ओपनड, ऐसे हो जाता है सेकंड फॉर्म। जब वह अलमारी को खोलती है, शी फाइंड्स, वह पाती है, हर डॉग किल्ड, अपने कुत्ते को मरा हुआ। अलमारी के अंदर क्या पाती है, अपने कुत्ते को मरे हुआ, मरा हुआ पाती है। एंड हैंग्ड, और लटका हुआ, अपसाइड डाउन। अपसाइड डाउन का मतलब होता है उल्टा, जैसे, जैसे कि ये पेंसिल का नोक ऊपर है ना, ये, ये नीचे हो गया तो उसे उल्टा बोलते, अपसाइड डाउन कहते हैं, उल्टा। ऑपोजिट नहीं लिखेंगे, ऑपोजिट का मतलब तो विरुद्धार्थी होता है, अपसाइड डाउन का मतलब उल्टा, यानी नीचे सिर ऊपर पैर, ऐसे उसे उल्टा कहते हैं। उल्टा लटके हुए कुत्ते को अलमारी के अंदर मरा हुआ पाती है। The dripping sound was from the dog's blood. The dripping sound was, टपकने की आवाज थी, फ्रॉम यानी से, द डॉग्स ब्लड, अपोस्ट्रोफी काकी के कुत्ते की खून की आवाज थी, जो टपकने की आवाज थी, यानी रात को ही कुत्ते की जो टपकने की आवाज कहाँ से आ रही थी, वो कुत्ते की खून के टपकने की आवाज आ रही थी। On the closet doors, on the closet doors यानी अलमारी के दरवाजों पर, शी सीज, वह देखती है, सी का क्या हो गया, सीज, वह देखती है, अ मैसेज, एक संदेश, एक मैसेज लिखा हुआ देखती है। क्या लिखा होता है, यही एंडिंग और यही टाइटल भी है। ह्यूमंस कैन लिक टू, इंसान भी चाट सकते हैं, ठीक है, इंसान भी क्या कर सकते हैं, चाट सकते हैं। तो इसका मतलब आप समझ गए कि इंसान भी लिख कर सकते हैं। टाइटल भी देखिए क्या लिखा हुआ है, ह्यूमंस कैन लिक टू, इंसान भी चाट सकते हैं। तो यहाँ पे अब आप समझ गए एक्चुअल में क्या था।
जब वो अंदर घुसा तो वो कुत्ते को पहले ही मार के क्या कर चुका था, वो अलमारी में बंद कर चुका था। जब वो अलमारी वगैरह बंद करने, दरवाजे खिड़की बंद करने गई होगी ना नीचे, या खाने गई होगी जब भी, तब तक वो अंदर आ चुका था। कुत्ते को मार के अलमारी के अंदर उसे उल्टा लटका दिया था और वो खुद बेड के नीचे चला गया था। और लड़की जब हाथ को नीचे करती थी तो ये खुद कुत्ता बनकर उसके हाथ को चाटता था। तो इसे लगता था कि नीचे डॉग है तो कोई डरने की बात नहीं, बेड के नीचे डॉग है। लेकिन एक्चुअल में कौन था बेड के नीचे? वो सीरियल किलर छिपा हुआ था। और वो जो टपकने की आवाज़ आती थी, वो जो ढूंढ रही थी नल में, किचन में, एक्चुअल में बेचारे उसी के कुत्ते की जो उसकी खून की टपकने की आवाज़ थी। अब रियल में यदि आप सोचेंगे तो खैर स्टोरी है, सचमुच में यदि किसी के साथ ऐसा हुआ हो तो आप समझ सकते हैं कि उसकी क्या हालत हुई होगी। ये कोई भूत प्रेत रहे ना रहे, भूत प्रेत से एक बार आदमी फिर भी बच जाए, क्योंकि भूत प्रेत होता है कि नहीं भैया, आज तक जिसने देखा है वही जान सकता है, कोई कुछ नहीं बोल सकता। मैं भी नहीं बोल सकता कि नहीं होता है या होते हैं। भाई जो देखा है वही मान सकता है, जो नहीं देखा वो कैसे मानेगा। तो भाई वो अपने अपने विचार के ऊपर है, सोच के ऊपर है। लेकिन ये तो भाई जिंदा आदमी उसके अंदर है, जिंदा आदमी उसके रूम में घुस गया, यानी कि बेड के नीचे अब कौन है, बेड के नीचे वो सीरियल किलर है। और उसके बाद क्या हुआ यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, तो हम आगे जानना भी नहीं चाहेंगे। ये थी आज की स्टोरी। आपने देखा present simple tense में एस से ई एस का बहुत ज़्यादा यूज़ आपको देखने को मिला, क्योंकि ज़्यादातर यहाँ पे she she का यूज़ हुआ है या थर्ड पर्सन का यूज़ हुआ है। यदि आई you we दे का यूज़ होता तो वहाँ पे हम ऐसे ई एस का यूज़ नहीं करते। तो आप बताएंगे आज की Horror story आपको कैसे लगी, पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करेंगे, नहीं आई कुछ कमी है तो भी कमेंट करेंगे कि सर ये कमी थी या जो भी आपको लगा हो। इस प्रकार से आज आपने देखा स्टोरी में present simple tense की स्टोरी हमने सीखी, तो आज दोनों यूनिक चीज़ था, present simple tense और Horror story. यदि आपको स्टोरी पसंद है तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम में दे दूंगा, टेलीग्राम का लिंक देता हूँ बट वो एक्सपायर हो जाता है पता नहीं क्यों। तो आप लोग vishnu atp search करेंगे टेलीग्राम में, इंस्टाग्राम में नहीं, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। एक बार फिर आप लोग रीड करेंगे, ट्रांसलेट करने की कोशिश करेंगे। यदि आपको आज की स्टोरी पसंद आई तो लाइक करें, नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही आसान तरीके से हम english सीखते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।